अफगानिस्तान से भारत लाया जा रहा था एक सौ इक्यानवे किलोग्राम ड्रग्स, जिसकी कीमत 1000 करोड़ रुपए बताई जा रही है। नवी मुंबई के बंदरगाह पर 1000 करोड़ रुपए का ड्रग्स हुआ जब्त।
PraharTimes की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं इस्लामुद्दीन खान और आप देख रहे हैं PraharTimes। नवी मुंबई के nhava sheva बंदरगाह पर डीआरआई को बड़ी कामयाबी मिली है। करीब 1000 करोड़ रुपए का ड्रग्स जब्त किया गया है। ये नशे की बड़ी खेप अफगानिस्तान से भारत आयुर्वेदिक दवाओं की आड़ में लाया जा रहा था। ड्रग्स को प्लास्टिक के पाइप के अंदर ऐसे पेंट करके लाया जा रहा था कि ये प्लास्टिक की पाइप बांस की पाइप की तरह दिखाई दे रही थी और इस पाइप के छोटे-छोटे टुकड़ों के अंदर ये ड्रग्स छिपाकर लाई जा रही थी। इस मामले में दो लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है। आपको बता दें कि डीआरआई यानी कि रेवेन्यू इंटेलिजेंस डायरेक्टरेट और कस्टम विभाग की ये बड़ी कार्रवाई है, जिसमें नशे का बड़ा खेप बरामद किया गया है और दो लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है। ड्रग्स की कीमत 1000 करोड़ रुपए बताई जा रही है और इसका वजन एक सौ इक्यानवे किलोग्राम है। नवी मुंबई के nhava sheva बंदरगाह पर ये बड़ी खेप ड्रग्स की एनडीपीएस के तहत जब्त की गई है। आपको बता दें कि अफगानिस्तान से ईरान के रास्ते होते हुए ये नशे की बड़ी खेप भारत पहुंची थी और इस पूरे मामले में दो लोगों को गिरफ्तार किया गया है। दोनों आरोपियों को कोर्ट में पेश किया गया और कोर्ट ने इन्हें 14 दिन की पुलिस कस्टडी में भेज दिया है। तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए PraharTimes।